हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं shanti joshi आपका अपना YouTube channel Gardening with shanti joshi में आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही खूबसूरत एक प्लांट दिखाऊंगी। अगर दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिएगा, ताकि मैं आप लोगों को ऐसे ही खूबसूरत प्लांट दिखा सकूं। तो देखिए दोस्तों, ये जो प्लांट है दोस्तों, ये schefflera का प्लांट है और इसको Umbrella plant भी कहते हैं। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और इसमें कई वैरायटियाँ होती हैं। तो एक मैंने पहले आपको ग्रीन पत्तियों वाला schefflera plant भी दिखाया था और इसकी एक छोटी गोल पत्तियों वाला भी schefflera plant होता है जो देखने में बहुत ही खूबसूरत होता है। और इसकी पत्तियां देखिए दोस्तों, Umbrella के आकार के नीचे झुकी हुई हैं, इसीलिए इस प्लांट को Umbrella plant भी कहते हैं। पत्तियों का आकार देखिए दोस्तों, कितनी वेरीगेटेड पत्तियां हैं, बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट दिखाई देता है। तो दोस्तों इस प्लांट को लगाने के क्या फ़ायदे हैं, क्यों इस प्लांट को लगाया जाए, इसको आउटडोर रखा जाए या इंडोर, इसमें मिट्टी कैसी तैयार की जाए, पानी कितना दिया जाए, ये सारी बातें हम करेंगे। तो देखिए दोस्तों, ये जो schefflera का प्लांट है ये एक indoorplant है। इसे जब भी आप इंडोर रखेंगे तो इसकी पत्तियां जो हैं इतनी वेरीगेटेड दिखाई दे रही हैं, वो इतनी नहीं दिखाई देंगी, वो एकदम येलो टाइप में हो जाएंगी। तो और इसकी लंबी लंबी टहनियाँ हो जाएंगी जो नीचे की तरफ झुकी हुई होंगी, तो प्लांट देखने में अच्छा नहीं लगेगा। और इसे पूरी तरह से आउटडोर धूप में रख दिया जाए तब भी ये प्लांट ख़राब हो जाएगा, इसकी पत्तियां ब्राउन होकर झुलस जाएंगी। तो आप ऐसी जगह पर इसे रखें जहां पर हल्की धूप आती हो, सुबह की धूप आती हो और धूप में इस प्लांट को छन कर जहां धूप आती हो ब्राइट लाइट में वहां रखें। अब इस प्लांट को घना कैसे किया जाए, ये भी काफ़ी प्रश्न है दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, प्लांट को घना करने के लिए दोस्तों समय समय पर प्लांट की कटिंग करनी होती है। तो देखिए दोस्तों, मैं भी आज अपने प्लांट की कटिंग कर रही हूँ और जो लंबी टहनियाँ होती हैं उसको आप कट कर दीजिए। तो कट करने से क्या होगा, वहाँ से दूसरी स्टेप निकलेगी और इसलिए हमारे प्लांट धीरे-धीरे काफ़ी घना हो जाएगा, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देता है। मैं इसी ढंग से इस प्लांट की कटिंग करते रहती हूँ। तो देखिए मेरे प्लांट कितने घने हैं और कितने खूबसूरत दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। इस ढंग से मैं अपने प्लांट की कटिंग करती हूँ, देखिए। और ये जो कटिंग है दोस्तों, इसको भी मत फेंकिए, इससे हम अगला प्लांट तैयार कर लेंगे। तो वो भी मैं आपको दिखाऊंगी कि कटिंग से हम इस Umbrella plant को किस ढंग से तैयार करें। ये बहुत आसानी से ये इसकी कटिंग लग जाती है और कटिंग से भी हम कई प्लांट इसके बना सकते हैं। तो देखिए, घना करने के लिए आप समय समय पर इसकी कटिंग करते रहें, जिससे ये प्लांट काफ़ी अच्छा हो जाएगा। तो दोस्तों, जब इसकी मिट्टी की बात करें, मिट्टी इसको वेल्डन बनाएं। 40% आप इसमें गार्डन सॉइल, 30% इसमें सैंड और 30% आप कंपोस्ट मिलाकर दोस्तों मिट्टी तैयार करें। इससे वेल्डन मिट्टी इसकी तैयार हो जाएगी और इसको इतने कंपोस्ट की आवश्यकता नहीं है दोस्तों। समय समय पर इसमें कंपोस्ट डालने की ज़रूरत नहीं है। आप जब भी कभी डालें तो साल में दो बार आप इसमें कंपोस्ट डाल दीजिए। जब काफ़ी आपका पुराना हो जाए प्लांट एक पॉट में तो आप उसको रिपोर्ट करिए। तो बहुत ही खूबसूरत वेरीगेटेड पत्तियों वाला फ्लावर टाइप में ये दिखने वाला प्लांट है। और इसको लगाने के क्या फ़ायदे हैं? इसको लगाने के सबसे मेन फ़ायदा यह है दोस्तों, एक तो हम इसके कटिंग से एक प्लांट से इसके कई प्लांट इसके बना सकते हैं और ये देखने में बहुत ही खूबसूरत दिखाई देगा, जो हमारे गार्डन की खूबसूरती इस प्लांट से बढ़ जाएगी। और एक ये बहुत ही हार्डी प्लांट है और इसकी ज़्यादा केयर की आवश्यकता नहीं है, आसानी से ये प्लांट हो जाता है। तो एक तो हमको कटिंग से प्लांट मिल जाएगा, दूसरा आसानी से ये प्लांट बन जाएगा और इसमें ज़्यादा कंपोस्ट की आवश्यकता नहीं है। सबसे ज़्यादा फ़ायदा यह है दोस्तों पर्यावरण की दृष्टि से, जब भी हम कोई प्लांट लगाएं तो पर्यावरण की दृष्टि से पर्यावरण को सेफ रखते हुए इस बात का भी हम लोगों को ध्यान रखना है। तो ये जो प्लांट है दोस्तों, ये एयर को प्यूरीफाई करने का काम करता है, हवा को फ़िल्टर करने का काम करता है, जहरीली गैस को ये फ़िल्टर करने का काम करता है। तो ये पर्यावरण की दृष्टि से बहुत ही खूबसूरत और ये पर्यावरण मित्र प्लांट है। तो ये जब भी आप इसे लगाएं, आप अपने इसे गार्डन में अवश्य लगाएं, तो इससे हमारे वातावरण शुद्ध होगा और हमारे पर्यावरण में जहरीली गैस और हवा शुद्ध रहेगी। तो ये पर्यावरण की दृष्टि से भी बहुत ही खूबसूरत और फ़ायदेमंद प्लांट है। दोस्तों, जहाँ तक इसकी पानी की बात करें, ज़्यादा पानी इस प्लांट को नहीं चाहिए और इसे पानी मॉइस्चर बना रहना चाहिए और ओवर वाटरिंग भी इस प्लांट में नहीं करनी है। ना ही इस प्लांट में मैंने कोई कीटनाशक देखा है दोस्तों। और मैं तो हर मिट्टी में जब भी कोई प्लांट लगाती हूँ तो उसमें नीम की खली मिलाती हूँ, तो ऐसे कोई भी फंगिसाइड की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ी है।
और मैंने ना ही इसमें डाला है। तो ये आप वैसे भी ये बिना कीटनाशक के भी ये प्लांट चल जाता है, दवा के चल जाता है। तो ये बहुत ही खूबसूरत वेरीगेटेड पत्तियों वाला देखने में तो बहुत ही सुंदर प्लांट है। आप इस इस प्लांट के लगाने से हमें कई फ़ायदे हैं और इसकी कटिंग से आसानी से प्लांट बन जाते हैं और कटिंग से आप कई प्लांट इसके बना सकते हैं। अगर आप नर्सरी से इस प्लांट को लेने जाते हैं दोस्तों, ये डेढ़ सौ से दो सौ की रेंज में ये प्लांट मिलता है। तो बहुत महंगा प्लांट है, देखने में बहुत खूबसूरत है और बहुत अच्छा प्लांट है ये। देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत दिखाई दे रहा है। तो इस ढंग से आप अपने प्लांट की केयर कर सकते हैं। इसको जल्दी जल्दी रिपोर्ट करने की भी आवश्यकता नहीं है, आप साल डेढ़ साल में इसको रिपोर्ट कर सकते हैं। और दोस्तों इसका ग्रोथ पीरियड जो है फरवरी से स्टार्ट हो जाता है और फरवरी में इसमें नई पत्तियां आने लगती हैं। Thank you दोस्तों।